दोस्तों वैसे तो इस चैनल पर कई बार मैं इन्वेस्टमेंट के बारे में बात कर चुका हूं, लेकिन यहाँ पे लोग मुझसे पहला सवाल यही करते हैं कि सर इन्वेस्टमेंट हम करना तो चाहते हैं लेकिन स्टार्ट करें कैसे, क्या-क्या चीजों की जरूरत पड़ेगी, कैसे ये होता है, हम कहां से सीख सकते हैं, किस प्लेटफॉर्म पर हमें जाना चाहिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट को शुरू से समझना चाहते हैं जीरो से, तो ये वीडियो आपको कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए। आज मैं आपको बताऊंगा इन्वेस्टमेंट क्या होता है, क्यों हमें करना चाहिए और हम इसे कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी होगी लेकिन आपको नॉलेज पूरी देने की कोशिश करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. दोस्तों इन्वेस्टमेंट के बारे में समझने के लिए हमें सबसे पहले यह समझना पड़ेगा कि भाई इन्वेस्टमेंट आखिर जरूरी क्यों है। तो देखिए, अगर आप पैसा कमाते हैं, अर्निंग करते हैं, चाहे आपको सैलरी मिलती है, चाहे आप बिजनेसमैन है, चाहे आप प्रोफेशनल है, लेकिन आप मंथ में जितना भी पैसा कमाते हैं तो एक आइडियल रेशियो ये है कि आपको 50% तो खर्च करना चाहिए अपनी गुजर बसर पर, यानी कि जो भी आप अपना जीवन चलाते हैं, आपकी जो जीवन शैली है, आपका 50% तो उसी पर ही खर्च हो जाता है आप जितना भी कमाते हैं। बाकी थ-, जो 50% बचता है उसमें से 30% को आप अपने शौक पूरा करने के लिए खर्च कर सकते हो। जैसे आपको बाइक परचेज करनी है, कार परचेज करनी है, कहीं, अ, घूमने जाना है, ट्रिप प्लान कर रहे हो आप, या आपको कोई कैमरा परचेज करना है, महंगा आईफोन खरीदना है, कुछ भी जो भी है, बचता है 20%। तो 20% आपको इन्वेस्ट करना चाहिए फ्यूचर के लिए, क्योंकि पैसे से पैसा बनाने के लिए उसको इन्वेस्ट करना पड़ता है। अब बात आती है कि भाई हम इन्वेस्ट करें कहाँ, तो देखिए यहाँ पे आप Stock Market में इन्वेस्ट कर सकते हैं। Stock Market क्या है कि जितने भी कंपनीज होती है उनके स्टॉक्स होते हैं, तो वो कंपनी तो बहुत बड़ी होती है, अब हम खुद तो कंपनी खोल नहीं सकते, उसके लिए तो बहुत ज्यादा पूंजी चाहिए, तो हम उसमें से कुछ शेयर होते हैं जहां पे हम पैसा निवेश कर देते हैं। अब ये जो पैसा होता है ये कंपनी की परफॉर्मेंस के हिसाब से पैसा बढ़ता है और घटता भी है। यहाँ पे दोनों चीजें, रिस्क फैक्टर भी है और आपको बेनिफिट भी हो सकता है अगर कंपनी का स्टॉक्स ऊंचा चला जाता है तो। लेकिन रिस्क फैक्टर कम जब हो जाता है जब आपको बहुत अच्छी नॉलेज हो जाती है Stock Market की, आप काफी अच्छे से लर्न कर लेते हो, तो आप ये एज्यूम कर सकते हो कि यार ये वाले स्टॉक्स में अगर मैं निवेश करूंगा तो मुझे बेनिफिट हो सकता है। तो सीधी सी बात है, इन्वेस्टमेंट करना बहुत जरूरी है लाइफ में। बात करेंगे कि भाई इन्वेस्टमेंट हम स्टार्ट आखिर करें कैसे। तो देखिए इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, ना आपको कोई ऐसी नॉलेज चाहिए कि लो भैया आप तो फाइनेंशियल फील्ड से आते हो तभी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। कई लोग पूछते हैं कि सर हमको तो इन्वेस्टमेंट के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है तो हम फाइनेंस फील्ड से भी नहीं आते, तो क्या हम इन्वेस्ट कर सकते हैं? बिल्कुल sir, you can start investment. अगर आपको कोई नॉलेज नहीं है तो भी आपको बस थोड़ा बहुत सीखना है, लेकिन आपको रिसर्च करना पड़ेगा। रिसर्च के बिना आप ऐसे ही पैसा इन्वेस्ट करोगे तो आप नुकसान में रह सकते हो। तो आपको यहाँ पे पहले रिसर्च करना पड़ेगा, पहले सीखना पड़ेगा। बात आती है कि हम सीखे कहाँ से, तो देखिए मैं आपको आज एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताता हूं। एक प्लेटफॉर्म है मनी फ्लिक्स। अब ये मनी फ्लिक्स जो प्लेटफॉर्म है, यहां से आप काफी अच्छा कंटेंट कंज्यूम कर सकते हो और सीख सकते हो Stock Market के बारे में। अब ये प्लेटफॉर्म अच्छा इसलिए है क्योंकि आज के टाइम में बहुत सारे ऐसे ओटीटी प्लेटफॉर्म है जहां पर हम अपने आप को एंटरटेन करने के लिए बहुत सारा कंटेंट कंज्यूम करते हैं, तो क्यों ना कुछ ऐसा कंटेंट भी कंज्यूम किया जाए जिससे हमें कुछ सीखने को मिले। तो यहाँ पे जो मनी फ्लिक्स है, यहाँ पे आपको जो भी कंटेंट मिलेगा वो सब Stock Market के रिलेटेड ही मिलेगा। यानी आप अगर इस कंटेंट को कंज्यूम करते हैं तो आपको काफी ज्यादा नॉलेज हो जाएगी Stock Market के बारे में। उसके बाद आपको Stock Market में इन्वेस्ट करने के लिए सबसे पहले डीमेट अकाउंट ओपन करवाना पड़ेगा। डीमेट अकाउंट ओपन करवाने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और आप इजीली ऑनलाइन घर पर बैठे-बैठे ही डीमेट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। बात आती है कि भाई किस प्लेटफॉर्म पर हम डीमेट अकाउंट ओपन करवाएं और हमें कौन-कौन से इक्विपमेंट चाहिए, कौन-कौन सी डिवाइसेज चाहिए मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए। तो देखिए, अगर आप कंप्यूटर यूज करते हैं या फिर लैपटॉप यूज करते हैं तो यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको Sharekhan के बारे में। Sharekhan का जो ऐप है Espresso, जो उन्होंने अभी लॉन्च किया है, उसके बारे में बताता हूं। सबसे पहले लेकिन बात करेंगे Sharekhan की। Sharekhan काफी पुरानी कंपनी है, सन 2000 से मार्केट में सक्सेसफुली काम कर रही है, यानी कि 20 साल से ज्यादा का इनको अनुभव है। तो आप क्या कर सकते हैं, Sharekhan की espresso app पर जाकर इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। आप लैपटॉप पे भी इसे यूज कर सकते हैं, आप डेस्कटॉप पे भी इसे यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों यहां पर मैं आपको Sharekhan की तरफ से आने वाला espresso app इसलिए सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि अभी आप स्टार्ट कर रहे हैं और आप लर्निंग प्रोसेस में भी है। तो यहां पर स्टार्ट करने के लिए ये वाला जो ऐप है, ये वाला जो प्लेटफॉर्म है, ये इसलिए बढ़िया है क्योंकि 1 नवंबर 2020 से यहां पे अकाउंट ओपनिंग चार्ज बिल्कुल फ्री है। इसके अलावा अगर मान लीजिए आपको स्टॉक बाय करते हैं, उसको सेल करते हैं, तो अगर आपको प्रॉफिट होता है तो कंपनी आपसे ब्रोकरेज लेती है, अदरवाइज आपसे ब्रोकरेज नहीं लेती। Pay only when your profit, इसको हम थोड़ा सा और इलोबरेट करते हैं। देखिए होता क्या है कि जब भी आप शेयर को खरीदते हैं और शेयर को बेचते हैं, दोनों टाइम आपको ब्रोकरेज देनी पड़ती है नॉर्मली अदर एप्लीकेशंस पे या फिर अदर प्लेटफॉर्म पर। अब My Espresso app में आपको ये फीचर मिलता है कि बाय करते वक्त तो आपको देना पड़ेगा ब्रोकरेज, लेकिन जब आप उसे सेल करेंगे शेयर को तो वहां पर अगर आपको प्रॉफिट होता है, सपोज आपने एक हजार रुपए का कोई शेयर बाय किया, बाय करते वक्त आपने ब्रोकरेज दे दी, लेकिन जब आप उसे कुछ टाइम बाद सेल कर रहे हैं, सेल करते वक्त एक हजार रुपए का शेयर की कीमत बढ़कर अगर ग्यारह सौ रुपए हो गई है, यानी आपको यहां पे प्रॉफिट हो गया, तभी आपको ब्रोकरेज देनी पड़ेगी। अगर मान लीजिए एक हजार रुपए का जो आपने शेयर बाय किया था, बाय करते वक्त आपने ब्रोकरेज दी थी, लेकिन सेल करते वक्त अगर उस शेयर की कीमत साढ़े आठ सौ रुपए रह जाती है तो आपको लॉस हो जाता है। तो सेल करते वक्त जब आपको लॉस हो जाता है तो आपको ब्रोकरेज देने की कोई जरूरत नहीं है। तो इसलिए ये ऐप स्टार्ट करने के लिए काफी अच्छा है। इसके अलावा जिस मनी फ्लिक्स के बारे में मैंने आपको बताया कि वहां से आप कंटेंट कंज्यूम कर सकते हैं, उसका एक साल का सब्सक्रिप्शन आपको यहाँ पे बिल्कुल फ्री दिया जाता है अगर आप espresso app पर अपना डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं और यहां से अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हैं। और अगर आपके पास मान लीजिए लैपटॉप नहीं है, डेस्कटॉप नहीं है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप मोबाइल से भी इन्वेस्ट कर पाएंगे।
Espresso app नई ऐप है और ये Beginners के लिए काफी अच्छी ऐप है। अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो आप इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको यहाँ पे अपना डीमेट अकाउंट ओपन करवाना है। उसके बाद का जो प्रोसेस है वो मैं आपको डायरेक्ट मोबाइल के थ्रू बताता हूं ताकि आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे साइड में आप मेरा मोबाइल स्क्रीन देख सकते हैं। ये है espresso discount broking app. इस ऐप का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। उस पर जैसे आप क्लिक करोगे आप इस प्ले स्टोर पर आ जाएंगे। अदरवाइज आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर इसे सर्च भी कर सकते हैं। ये इस तरह का ऐप है और यहाँ पे इंस्टॉल का आपको ऑप्शन मिल जाता है। आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये ऐप आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा। हो चुका है। इसके बाद हम ओपन पर क्लिक करेंगे। ओपन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ परमिशंस आपसे मांगेगा, उसको आपको अलाउ कर देना है। Espresso ए Sharekhan कंपनी, यानी ये जो ऐप है ये Sharekhan कंपनी के द्वारा ही बनाया गया है। इसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का interface आपको दिखाई देगा। तो अगर आपका डीमेट अकाउंट पहले से ओपन हुआ पड़ा है तब तो आपको लॉगिन आईडी करना है, मोबाइल नंबर से, ईमेल आईडी से या फिर कस्टमर आईडी से, और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है। और अगर अभी तक आपका अकाउंट ओपन नहीं है तो आपको ओपन अकाउंट पर क्लिक करना है और आपको प्रोसेस करनी है ऑनलाइन, आपका डीमेट अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने अपना डीमेट अकाउंट ऑलरेडी ओपन कराया हुआ है, तो मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ और उसके बाद बताता हूं कि ये ऐप में कौन-कौन से फीचर आपको मिल जाते हैं। इसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में ये दो ऑप्शन नजर आएंगे, एक है फिंगरप्रिंट और एक है एम पिन। अगर आपका फोन फिंगरप्रिंट सेंसर को सपोर्ट करता है तो आप फिंगरप्रिंट ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज आप एम पिन ऐड कर सकते हैं। ये सिक्योरिटी के लिए काफी अच्छा होता है और अगर आप चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट ऐड करूंगा। तो यहाँ पे हमारा जो espresso app है वो ओपन हो गया है और हम ये सारा इंडेक्सिंग देख सकते हैं, एनएसई का भी, और इसके अलावा ऊपर आपको बीएसई का भी ऑप्शन मिल जाता है। एनएसई का मतलब होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएसई का मतलब होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तो आपको दोनों एक्सचेंज का आप यह इंडेक्स देख सकते हैं इजीली, सब कुछ आपको नजर यहाँ पे आ जाता है। इसके बाद ऊपर हम बात करेंगे तो यहाँ पे मार्केट मूवर्स का भी एक ऑप्शन है। इस पर हम जब क्लिक करेंगे तो आपको ये सारा का सारा इंडेक्स यहाँ भी नजर आ जाएगा कि मार्केट कैसे कैसे मूव कर रहा है। इसके बाद एक है वॉच लिस्ट, तो यहाँ पे वॉच लिस्ट पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखिए Nifty, Sensex, MIS, MIS plus, यहाँ पे आपको चारों ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके अलावा ऐड न्यू वॉच लिस्ट, यहाँ पे वॉच लिस्ट का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है कि आप अपनी जो लिस्ट है यहाँ पे वॉच कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको देखिए Nifty, Sensex, MIS, MIS plus के ऑप्शन मिल जाते हैं और ऐड न्यू वॉच लिस्ट, तो आप अपनी कोई खुद की भी वॉच लिस्ट बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए मेरा नाम है योगी, तो मैं अपनी खुद की एक वॉच लिस्ट बनाता हूँ, सबमिट करता हूँ। अब यहाँ पे हमारी योगी के नाम से एक वॉच लिस्ट आ गई है। अब हम यहाँ पे स्क्रिप्ट को ऐड कर सकते हैं। जो अब देखिए ऐड स्क्रिप्ट में मान लीजिए मुझे एसबीआई का ऐड करना है, तो एसबीआई में यहाँ पे लिखूंगा और एस बी I इन लिख दूंगा मैं, एस बी I यहाँ पे आ जाएगा। तो ये एस बी I आ गया, तो मैंने देखिए एस बी I को यहाँ पे ऐड कर लिया और यहाँ पे मैं ऐड कर चुका हूं। तो यहाँ पे मैं अपनी खुद की वॉच लिस्ट बना सकता हूं और स्टॉक्स को देख सकता हूं। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पे एक ऑप्शन बताता हूं, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। इनमें से आपको सारी चीजें यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे लोअर सर्किट है या मिनिमम क्वांटिटी है या बिड प्राइस है, सारी चीजें मिल जाएंगी। आप चाहें तो सेलेक्ट ऑल को अप्लाई कर सकते हैं, आप चाहें तो इनमें से जो भी आपको पसंद है, जो आप देखना चाहते हैं उसको क्लिक करके भी ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप प्लस करते हैं तो आप और भी ज्यादा कुछ और भी यहाँ पे देखिए, जैसे मैं एच डी एफ सी कर देता हूँ, एच डी एफ सी मैंने यहाँ पे किया तो देखिए मैंने इसको भी यहाँ पे ऐड कर लिया, तो मैंने यहाँ पे दो स्क्रिप्ट ऐड कर लिए। ऐसे आप कितने भी स्क्रिप्ट आप ऐड कर सकते हैं और खुद की एक वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको हमेशा इस ऐप में कोने में ये ऑप्शन नजर आएगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये चीजें दिखाएगा किस तरह का जो इन्फॉर्मेशन आ जाएगा, निफ्टी का, सेंसेक्स का, एमसीडीएक्स का, सब कुछ आपको दिखाएगा, यूएसडी आईएनआर क्या चल रहा है, सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखाई जा रही है। तो इस तरह का भी यहाँ पे आपको ऑप्शन हमेशा ऊपर नजर आता है, आप इसको हटा देंगे तो ये हट जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे हम नीचे देखेंगे मार्केट है, तो मार्केट पे मैंने क्लिक करा, मार्केट में हम यहाँ पे सारे इंडेक्स देख सकते हैं, जितने भी इंडेक्स है सब हमको दिखाई देंगे। इसके बाद यहाँ पे ऑर्डर की अभी हम बात करेंगे, उससे पहले मैं आपको और फंक्शन समझा देता हूँ। यह है पोजीशन का ऑप्शन और यहाँ पे हम सर्च कर सकते हैं किसी भी इंडेक्स को, जैसे मैंने अभी आपको एसबीआई और एचडीएफसी के बारे में बताया। इसके बाद यहाँ पे ऊपर इक्विटी है, यहाँ पे आपको सारी चीजें मिल जाएगी, करेंसी वगैरह सब कुछ आपको ऊपर ही मिल जाएगी। ये देखिए आप करेंसी वगैरह देख सकते हैं, इसको अभी हम हटाते हैं। इसके बाद यहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सारी चीजें ऐड और एडिट करने के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे ऊपर एक तीन लाइन है, इस पे हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे तो हमारा कस्टमर आईडी आ गया है जो मैंने अभी ब्लर किया हुआ है। इसके अलावा देखिए वॉच लिस्ट का यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो आप देख सकते हैं। फंड ट्रांसफर आप कर सकते हैं, रिपोर्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, पोर्टफोलियो का आपको ऑप्शन मिलेगा, ई अप्लाई का मिल जाएगा, टूल्स का मिल जाएगा, अदर मिल जाएगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा, सारे के सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। नीचे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग का भी ऑप्शन मिल जाएगा, आप सेटिंग भी कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम आते हैं अपने मार्केट पे। यहाँ पे दोस्तों मार्केट में हम कोई भी एक स्टॉक्स पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो नीचे आपको चार्ट का ऑप्शन मिलता है, प्राइस अलर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, सारे ऑप्शन आपको यहीं पर ही मिल जाते हैं। अब हम देखते हैं कि हम यहाँ पे स्टॉक को बाय और सेल कैसे कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप मार्केट मूवर्स में सारे के सारे स्टॉक देख सकते हैं। एशियन पेंट है, इस पर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं तो यहाँ पे आप देखिए एक क्लिक में बाय कर सकते हैं और एक क्लिक में सेल कर सकते हैं। यहाँ पे बाय और सेल का ऑप्शन आपको मिल जाता है। मैं यहाँ पे बाय पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे हमको ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले आप देखिए बिड यहाँ पे दिखा रहा है ऊपर, इसके बाद बाय और सेल का ऑप्शन दिखा रहा है। ये है सी एन सी यानी कैश एंड कैरी, ये ऑप्शन है। अगर आपको मान लीजिए डिलीवरी ट्रेड करनी है, मान लीजिए एक लॉन्ग टाइम एक इन्वेस्टमेंट करना है दस दिन के लिए, एक महीने के लिए या कितने भी दिन के लिए, तो आप सी एन सी ऑप्शन को ही चूज करते हैं। इंट्राडे के लिए आप मार्जिन इंट्राडे को यूज कर लेते हैं। इसके अलावा ये एम आई एस प्लस है, ये भी इंट्राडे में यूज आता है। तो यहाँ पे सीएनसी की बात करते हैं, यहाँ पे हम क्वांटिटी सेलेक्ट करेंगे, भाई हमें कितने शेयर चाहिए, यहाँ पे प्राइस सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे ब्रैकेट ऑप्शन, ये सारी चीज मिल जाता है। हम स्टॉप लॉस लॉस लिमिट लगा सकते हैं, स्टॉप लॉस ट्रिगर लगा सकते हैं। तो इस तरह के यहाँ पे आपको सारे के सारे जो है ऑप्शन मिल जाते हैं, उसके हिसाब से हम यहाँ पे अपना ऑर्डर जो है लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक स्टॉप लॉस मार्केट है, स्टॉप लॉस लिमिट है। तो यहाँ पे आप मान लीजिए स्टॉप लॉस मार्केट हमने लगा दिया और यहाँ पे ट्रिगर प्राइस हमने देखी अभी बाईस सौ पच्चीस रुपए का चल रहा है और यहाँ पे मान लीजिए मैं इसको पच्चीस सौ कर देता हूँ, तो ये हमारा इस तरह से ट्रिगर हो जाएगा जब इस पॉइंट पे आएगा। और यहाँ पे हम चाहें तो स्टॉप लॉस लिमिट भी लगा सकते हैं। तो ये सारा के सारे फंक्शन आपको इजीली मिल जाते हैं और आप ऑर्डर भी कर सकते हैं, यानी कि सेल भी कर सकते हैं और बाय भी इस ऐप में कर सकते हैं। इसके अलावा यही मार्केट मूवर्स के अंदर नीचे आपको टॉप गेनर्स, टॉप लूजर्स, ये सबका इंडेक्स मिल जाएगा, टॉप ट्रेडेड वॉल्यूम, सारी चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये ऐप इन्वेस्टमेंट को स्टार्ट करने के लिए काफी इजी है और आप स्टार्ट कर सकते हैं और आप मनी फ्लिक्स के द्वारा सीखते रहेंगे, सीखते रहेंगे और आप इस पे स्टार्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस video में हमने इन्वेस्टमेंट के बारे में बात की, आपको बताया इन्वेस्टमेंट क्यों जरूरी है, कैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं, मनी फ्लिक्स के द्वारा आप कंटेंट कंज्यूम करके कैसे आप लर्निंग कर सकते हैं और कैसे आप फ्री में अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, क्योंकि एक नवंबर से Espresso में अकाउंट ओपनिंग चार्ज बिल्कुल फ्री है। इसके अलावा आपको जब प्रॉफिट होगा तभी आपको ब्रोकरेज देना है, अदरवाइज नहीं देना है। तो आपको एक अच्छे प्लेटफॉर्म के बारे में मैंने बताया, आपको मैंने इस प्लेटफॉर्म espresso app के सारे के सारे फीचर्स के बारे में बताने का ट्राई किया और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक मैंने प्रोवाइड करा दिए, आप जाकर चेक कर सकते हैं। Espresso app को इंस्टॉल कीजिए और इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दीजिए। अगर ये video पसंद आया लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह की वीडियोस मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।